Hello friends, welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं AIIMS BSc nursing 2021। BSc nursing और पैरामेडिकल दोनों का ही रिज़ल्ट बहुत जल्दी आने वाला है दोस्तों, लेकिन उससे पहले मैंने सोचा क्यों ना आपको मैं डॉक्यूमेंट्स बता दूं कि क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके आगे फर्दर प्रोसेस में काम आएंगे। तो अगर जिसके पास भी वो डॉक्यूमेंट्स कोई भी एक मिसिंग है या नहीं है तो वो अरेंज कर सकता है। इसलिए दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल दूंगी कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए जो आपके एडमिशन के टाइम पे काम आने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों, कहीं भी स्किप मत करना वरना आपको आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिससे आपका लॉस हो सकता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले जब आपको एडमिशन कराना होगा तो उस टाइम पे आपके पास में एडमिट कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। जो आपका एडमिट कार्ड आया था वो होना बहुत ज़रूरी है, भले ही आपका बीएससी नर्सिंग हो या फिर पैरामेडिकल, आपके पास में एम्स का एडमिट कार्ड होना चाहिए। आपके पास टेंथ का रिज़ल्ट होना चाहिए। टेंथ का रिज़ल्ट में आपका पासिंग सर्टिफिकेट कभी-कभी अलग से भी आता है और कभी-कभी ज्वाइन भी होता है रिज़ल्ट में। तो आपका टेंथ का रिज़ल्ट वो इसलिए चाहिए होता है क्योंकि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ मैच होती है वो आपके टेंथ के रिज़ल्ट से होती है, तो इसलिए आपके पास में टेंथ का रिज़ल्ट होना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ आपका ट्वेल्थ का रिज़ल्ट होना चाहिए, उस प्लस आपका पासिंग सर्टिफिकेट, क्योंकि ट्वेल्थ के रिजल्ट में एक होता है जिसमें आपके मार्क्स लिखे होते हैं, एक होता है पासिंग सर्टिफिकेट। तो दोनों होना बहुत ज़रूरी है एडमिशन के टाइम पे, वो भी ओरिजिनल होना कंपलसरी है कि आपके पास में टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट ओरिजिनल होना चाहिए। साथ ही आपके पास में डिग्री या प्रोविजनल सर्टिफिकेट होना चाहिए क्वालिफिकेशन का। ये किसके लिए है? ये स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन्होंने पोस्ट बेसिक का फॉर्म भरा था या फिर एमएससी नर्सिंग का। ये बीएससी वालों के लिए नहीं है जो मैं अब बता रही हूँ। डिग्री प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो है आपका वो पोस्ट बेसिक और एमएससी वालों के लिए है, ये होना बहुत ज़रूरी है उन लोगों के लिए। नेक्स्ट आता है आपका डिटेल्ड मार्कशीट होना बहुत ज़रूरी है, डिटेल्ड मार्कशीट आपके पास में होनी चाहिए। नेक्स्ट है आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट। माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो होता है आपका वो आपके स्कूल से मिल जाता है। वो आपको जब रिजल्ट आप कलेक्ट करोगे अपने स्कूल से तो आपको वहाँ पे माइग्रेशन सर्टिफिकेट देंगे, तो वो माइग्रेशन सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है जो आपके एडमिशन के टाइम पे सबमिट होगा, वो भी ओरिजिनल होगा। नेक्स्ट आता है आपकी TC, transfer certificate. Transfer certificate होना बहुत ज़रूरी है, ये भी आपको आपके स्कूल से मिल जाएगा। नेक्स्ट है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि एनओसी। एनओसी होना बहुत ज़रूरी है ये सारे स्टूडेंट्स के लिए, भले बीएससी वाले हों, पैरामेडिकल हो, एमएससी नर्सिंग कोई भी हो, उन सब के लिए एनओसी होना बहुत ज़रूरी है। आपके पास में नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए। नेक्स्ट है फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट। अगर कोई स्टूडेंट ऐसे हैं जो फिजिकली डिसेबल्ड है, उन्होंने अपने फॉर्म में ये फिल करा है कि हाँ वो फिजिकली डिसेबल्ड हैं, तो उनको अब एडमिशन के टाइम पे अपना वो सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको वो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा और वो सर्टिफिकेट आपका आप कहीं ऐसे किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से नहीं बनवा सकते हैं, आपको गवर्नमेंट के थ्रू आपका वो फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना होना चाहिए, तो वो आपका गवर्नमेंट हॉस्पिटल का ही चलेगा। तो आपके पास में फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होना चाहिए। नेक्स्ट आता है आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो हमारे O B C, S C, S T, E W S, non creamy layer, इन सबसे बिलोंग करते होंगे। तो उन्होंने अपने फॉर्म फिल करते टाइम में डाला होगा O B C, E W S, इस तरीके से फिल कर रखा होगा। तो अब एडमिशन के टाइम पे आपको आपका ओ बी सी सर्टिफिकेट या आपका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, जो भी आपके रिजर्वेशन कैटेगरी है उनको अपने सर्टिफिकेट दिखाने होंगे, वो भी ओरिजिनल। जी हाँ दोस्तों, आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट या जो भी आपका है वो आपको ओरिजिनल दिखाना होगा। लेकिन दोस्तों जो ओबीसी सर्टिफिकेट है वो आपका 28/12/2021 यानी कि 28/12/2021 को आपका एग्ज़ाम हुआ था, उससे पहले का होना चाहिए। जो आपका सर्टिफिकेट है वो उससे पहले का होना चाहिए, उससे बाद का आपका एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो प्लीज़ इस बात को अच्छे से ध्यान रखना कि 28/12/2021 से पहले का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। नेक्स्ट आता है कि अगर इन केस आपके पास में कोई एक डॉक्यूमेंट नहीं है तो अब आप क्या करें। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, 1 लाख का यानी कि 1 लाख रुपए का डीडी डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा, जो आपका यूनिवर्सिटी यानी कि जो एम्स है वहाँ पे आपको कॉलेज में सबमिट हो जाएगा। ये डिमांड ड्राफ्ट आपको तब वापस दे दिया जाएगा जब आप अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे। सपोज़ करिए आपके पास में आपकी टीसी नहीं है, या फिर हो सकता है कि आपके पास में आपका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है, तो अब आपको क्या करना है, आपका एडमिशन कैंसिल नहीं होगा, लेकिन आप जो है 1 लाख रुपए का डीडी सबमिट कर देंगे और आप मतलब एक रेफ ऐसा लिख के देंगे कि हाँ जब मैं अपना ये सर्टिफिकेट दे दूंगा तो मुझे ये मेरा मनी वापस मिल जाएगा। तो जैसे ही आपके पास में आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आपका टीसी है, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, आप उनको सबमिट कर देंगे तो कॉलेज आपको जो आपका डीडी था 1 लाख रुपए का वो वापस कर देगा। तो ये आपका रिफंडेबल मनी है, बस इसलिए रखा है कि आप जो अपना डॉक्यूमेंट है जो आपके पास नहीं है अभी वो बाद में आप सबमिट कर दें, तो इसलिए आपको 1 लाख रुपए का डीडी बनवाना पड़ेगा। और जो डीडी आपको वापस मिलेगा अगर आपने डॉक्यूमेंट आज सबमिट कर दिया अपना, बाद में आज सबमिट माना सपोज आपने कर दिया, तो उसके 5 वर्किंग डेज में आपको ये डीडी वापस मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका आधार कार्ड, कि आपके पास में आपका आधार कार्ड होना बहुत ज़रूरी है, आधार कार्ड अपना ओरिजिनल ही रखिएगा। नेक्स्ट आता है आपके पास फ़ोटोग्राफ्स, जो आपने अपने फॉर्म फिल करते टाइम फ़ोटोग्राफ्स लगाई थी अपनी, वही सेम फ़ोटोग्राफ्स आपके पास होनी चाहिए, कम से कम 2 फ़ोटोग्राफ तो होनी चाहिए। और दोस्तों ये डॉक्यूमेंट जितने भी मैंने आपको बताया प्लीज़ सबके सब ओरिजिनल रखना, और साथ ही साथ इनकी 2-2 फ़ोटो कॉपी भी करवा के रख लेना अपने पास में, ताकि इन फ्यूचर में आपको बता सकें, आप कह सकें कि हाँ हमने ये डॉक्यूमेंट सबमिट करे थे। दोस्तों ये लिस्ट थी उन डॉक्यूमेंट्स की जो बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं आपके एडमिशन के टाइम पे, तो मैंने आपको यहाँ कंप्लीट बताए हैं। अगर इनमें कोई भी कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जो ऐड ऑन होता है, फर्दर कोई अपडेट आता है, तो मैं आपको वीडियो के थ्रू बता दूंगी। बाकी ये सारे जितने डॉक्यूमेंट्स हैं आपके एडमिशन के टाइम पे लगेंगे, तो प्लीज़ इनको अगर कोई भी डॉक्यूमेंट ना हो तो अरेंज कर लेना।
अभी टाइम है आपके पास में, आप अरेंज कर सकते हो तो प्लीज़ कर लेना। कहीं पे कोई करेक्शन कराना हो तो करेक्शन करा लेना, क्योंकि बाद में फिर आपको प्रॉब्लम हो उससे बेटर है कि अभी आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अरेंज कर लें। दोस्तों ये छोटी सी वीडियो थी एक आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है, आपके लिए यूज़फुल रही है, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो। इस चैनल पे नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लो और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि अब फ्यूचर में आपका जब रिजल्ट आता है तो सबसे पहले आपको इस चैनल पे अपडेट मिल जाएगा। या आपकी जब काउंसलिंग स्टार्ट होती है, आपका एडमिशन, आपका सीट अलॉटमेंट, जो भी कोई नया अपडेट आपका एम्स से आएगा तो वो आपको इस चैनल पे सबसे पहले दे दिया जाएगा वीडियो के थ्रू। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, बेल आइकन को प्रेस कर देना। और हाँ, अगर अब तक मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है तो जाओ जा करके वहाँ ज्वाइन कर लो। उस पर कोई भी नया अपडेट आता है, कोई भी आपको मुझसे क्वेरी है, कुछ भी पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। वहाँ पे मैं सबके रिप्लाई करती हूँ, तो पूरी कोशिश करूँगी कि आपका भी रिप्लाई मैं कर पाऊँ। और हाँ दोस्तों, अगर चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। कोई भी आपको प्रॉब्लम है, कहीं भी कोई क्वेरी है, कुछ भी आपको मुझसे पूछना है तो आप वहाँ पे पूछ सकते हो। दोनों की लिंक यहाँ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूँगी, तो प्लीज़ टेलीग्राम को और इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks and have a nice day.